Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हम देख रहे हैं introduction to microbiology SSC class 10 science 2 chapter number 7। आज इसका देखेंगे लेक्चर नंबर 3। लेक्चर 3 में बात करेंगे पेज 81 पे आने वाले दो टेबल्स के बारे में। अब 10th स्टैंडर्ड लेवल पे ये दोनों टेबल पढ़ने का कोई पॉइंट, कोई पर्पस, कोई मुद्दा नहीं है। तुम्हारे सिलेबस में इनको क्यों डाला ये तो सिर्फ ऊपर वाले को पता है। इन स्पाइट ऑफ दैट इन दोनों टेबल के ऊपर बेस्ड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं एंड उनमें मार्क्स जाने का चांस 200% है। ठीक है, यहां पे काफी सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म के नाम है, केमिकल्स के नाम है, जबड़ा तोड़ नाम है, जो हमें प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, रिपीटेडली लिखने पड़ेंगे, तब जाके याद रहेंगे, नहीं तो नहीं रहेंगे। आज का लेक्चर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, गंदा भी हो सकता है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो यू विल बी सक्सेसफुल। ठीक है, if you are new to channel subscribe करना, शेयर करना, वीडियो का लाइक भी करना। तो चलिए शुरू कर ही देते हैं। आज का सबसे पहला टेबल काफी बड़ा सा नाम है, देखिए, organic acids and microbes useful for the same. पहले इस टेबल का मुद्दा समझ लीजिए, पॉइंट समझ लीजिए। हमारे पास कुछ Microbes हैं, वो Microbes Organic एसिड बनाकर देंगे। I repeat, micro organisms organic acid बना के देंगे एंड उस Organic एसिड को हम किसी ना किसी इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं यूज करने वाले हैं। नहीं समझा? एक और बार, Microbes हैं, क्या बना के देंगे? Organic एसिड, एंड वो Organic एसिड हम इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं यूज करने वाले हैं। अभी भी नहीं समझा है तो समझ जाएगा। चलिए मुद्दा शुरू करते हैं। सोर्स की बात करेंगे सबसे पहले। सोर्स मतलब क्या? अ न्यूट्रिएंट सोर्स, जिसको यूज करके Microbes फर्मेंटेशन करेंगे। तो पहले एसिड का सोर्स क्या है? देखिए हमारा sugar and beet molasses. Sugar molasses हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा हुआ है, फिर भी आपको बता देता हूं। शुगर इंडस्ट्री में जब शुगर बनता है from sugar cane juice, during that process, during that production एक बाय प्रोडक्ट बनता है, एक वेस्ट प्रोडक्ट बनता है, जिसको शुगर मोलासेस बोलते हैं। एक थिक ब्लैक डार्क सिरप जैसा लिक्विड होता है, गाढ़ा, बताया था मैंने आपको, right? That is sugar molasses. And कुछ उसी तरह से बनता है बीट मोलासेस। आपको एक बात बताऊं, बीट जूस में से भी शुगर बनाया जाता है, बीट जूस में से भी शुगर बनता है एंड ड्यूरिंग दैट प्रोसेस हमें एक वेस्ट प्रोडक्ट मिलेगा जिसको बोलेंगे बीट मोलासेस। तो हमारा एक सोर्स समझ गया, शुगर एंड बीट मोलासेस। इसके साथ हम ऐड करेंगे अमोनिया सॉल्ट, अमोनियम सॉल्ट भी बोल सकते हो। तो ये दोनों चीजें हमारी सोर्स है, रॉ मटेरियल है, ठीक है। इसके अंदर हम एक bacteria ऐड करेंगे, एक नहीं दो bacteria ऐड करेंगे। ब्रेवी बैक्टीरियम, नाम भाई 5 बार लिखना तो याद रहेगा, ब्रेवी बैक्टीरियम एंड कॉरिनी बैक्टीरियम।
इस वाले का स्पेलिंग गलत दिया हुआ है टेक्स्ट बुक में, कॉरिनो दिया हुआ है, वो करेक्ट कर लो, कॉरिनी बैक्टीरियम है, ठीक है। हमारे दो micro, breve bacterium, coryne bacterium, and ये दोनों मुझे क्या बना के देते हैं, L glutamic acid, L glutamic acid. अब आपको एक बात बताता हूं, सुनो ध्यान से, तुम्हारे टेक्स्ट बुक में टेबल देखिए, वहां पे जो थर्ड कॉलम है ना Organic एसिड वाला, वहां पे अमीनो एसिड लिखा हुआ है, विच इज रॉन्ग। हम पांच एसिड पढ़ने वाले हैं, उसमें से सिर्फ एक acid L glutamic acid amino acid है, मतलब ग्लूटामिक एसिड में अमीनो ग्रुप होता है, बाकी सारे एसिड सिर्फ Organic एसिड हैं। तो मैंने यहां पे करेक्शन किया हुआ है, वो जो अमीनो एसिड वाला कॉलम है उसको मैंने Organic एसिड लिखा हुआ है, तो ये भी आप चाहिए तो करेक्ट कर लो अपने टेक्स्ट बुक में। शायद थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है ये पार्ट, बिकॉज इतनी केमिस्ट्री आपको नहीं आती होगी, कोई बात नहीं, आगे जाएं। तो ग्लूटामिक एसिड बन गया, इस ग्लूटामिक एसिड को यूज करके हम बनाएंगे हमारा monosodium glutamate, MSG, Ajinomoto, controversial salt, Chinese salt, जिसके बारे में हमने बात किया था। तो ये हुआ पहला एसिड। सोर्स क्या था बता सकते हो? Sugar and beet molasses plus ammonia salt. Microbe कौन से दो यूज किए? ब्रेवी बैक्टीरियम, कॉरिनी बैक्टीरियम। कौन सा Organic एसिड बना? एल ग्लूटामिक एसिड, जिसको यूज करके बनाया अजीनोमोटो। ठीक है, सेकेंड एसिड देख लेते हैं। चलिए, सोर्स में क्या दिया हुआ है? शुगर मोलासिस सेम हमारा शुगर इंडस्ट्री का वेस्ट प्रोडक्ट, इसके साथ हम लेंगे थोड़ा नमक, सॉल्ट। सोर्स हो गया। इसमें हम माइक्रोब ऐड करेंगे एस्परगिलस नाइजर। प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देना, Aspergillus niger, it is the type of fungus, एक फंगस होती है, राइट। एंड ये एस्परगिलस नाइजर मुझे क्या बना के देगी यहां पे? Citric acid. अब इस सिट्रिक एसिड को इंडस्ट्री में फूड प्रोडक्ट्स में यूज किया जाता है। किसी भी फूड प्रोडक्ट को अगर मुझे खट्टा करना है, एसिडिटी देनी है, तो मैं सिट्रिक एसिड को यूज करूंगा। तो इसका यूज हम कहां कर सकते हैं? ड्रिंक्स बनाने के लिए, टॉफी, कैंडी, चॉकलेट, किसी भी फूड को खट्टा करने के लिए, एसिडिटी देने के लिए सिट्रिक एसिड यूज किया जाएगा। ये हो गया तुम्हारा सेकेंड एसिड। ठीक है, आगे जाएं, रुक रुक के जा रहा हूं, जरा टाइम दे रहा हूं आपको प्रोसेस करने के लिए, काफी सारी इंफॉर्मेशन है। तीसरा सोर्स देखो क्या दिया हुआ है, ग्लूकोज। ग्लूकोज आपको पता है हमारी शुगर है। ग्लूकोज के साथ हम लेंगे एक नया आइटम, कॉर्न स्टीप लिकर। अब ये कॉर्न स्टीप लिकर क्या है, ध्यान से सुनना। कॉर्न होता है ना हमारी मक्काई, मेज, कॉर्न का जब प्रोसेसिंग किया जाता है, उस प्रोसेसिंग में करते क्या है, कॉर्न में से कुछ चीजें सेपरेट की जाती हैं, कॉर्न स्टार्च, कॉर्न ऑयल, कुछ प्रोटीन्स, कुछ विटामिन्स, ये सारी चीजें कॉर्न में से सेपरेट की जाती है। कॉर्न का प्रोसेसिंग किया जाता है। ड्यूरिंग दैट प्रोसेसिंग एक वेस्ट प्रोडक्ट बनेगा, एक बाय प्रोडक्ट बनेगा, जिसको बोलेंगे कॉर्न स्टीप लिकर।
ये भी एकदम गाढ़ा थिक ब्लैक सिरप जैसा लिक्विड है, ठीक है। एंड इसके अंदर भी बहुत सारे प्रोटीन्स, विटामिन्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं बहुत सारे। इस कॉन्स्टिप लिकर को माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो करने के लिए यूज किया जाता है एज अ कल्चर मीडिया। ये भी शायद थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है, कोई बात नहीं। हमारा सोर्स क्या है? ग्लूकोज एंड कॉन्स्टिप लिकर। यहां पे हम माइक्रोब हमारा यूज करेंगे सेम एस्परगिलस नाइजर, एंड यहां पर ये हमें क्या बना के देगा? ग्लूकोनिक एसिड। सोर्स क्या था? ग्लूकोज था, तो ग्लूकोज से बनेगा ग्लूकोनिक एसिड। इस तरह इसको आप याद रख सकते हो, ग्लूकोनिक एसिड। इसको कहां पे यूज करेंगे? देखिए काफी मस्त यूज है, production of minerals used as supplement for calcium and iron. मतलब क्या, आपको पता है कैल्शियम टैबलेट्स मिलता है, सप्लीमेंट्स मिलता है, आयरन टैबलेट्स, आयरन सप्लीमेंट्स। तो वो जो कैल्शियम टैबलेट है उसमें एक कंपाउंड होता है कैल्शियम ग्लूकोनेट। कैल्शियम ग्लूकोनेट कहां से बना? From gluconic acid. Iron tablet में होता है आयरन ग्लूकोनेट। वो आयरन ग्लूकोनेट कहां से मिला? From gluconic acid. तो ग्लूकोनिक एसिड को सप्लीमेंट्स बनाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। रुक रुक के जा रहा हूं, अगला वाला देख लो, ठीक है। ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल है। सोर्स क्या यूज करेंगे? मोलासेस, हमारा कोई भी हो सकता है, शुगर मोलासेस हो सकता है या फिर बीट मोलासेस, कोई भी चलेगा। एंड कॉर्न स्टीप लिकर हमारा कॉर्न प्रोसेसिंग का बाय प्रोडक्ट। यहां पे हम bacteria यूज करेंगे आपका प्यारा दुलारा लैक्टोबैसिलस डेलब्रूकी। एंड माइक्रोब का नाम लिखते वक्त एक बात याद रखनी है, क्या याद रखनी है? फर्स्ट अल्फाबेट कैपिटल एल रहेगा एंड सेकंड वर्ड का फर्स्ट अल्फाबेट स्मॉल रहेगा, डी स्मॉल है, बराबर। एंड अगर आप नोटबुक में लिख रहे हो तो उसको अंडरलाइन करना अनिवार्य है, याद रखना ही है आपको ये, ये तो मार्क्स जाएगा, नहीं तो मार्क्स जाएगा, ठीक है। लैक्टोबैसिलस क्या बना के देता है? योगर्ट प्रोडक्शन में हमने पढ़ा it will produce lactic acid and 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 इसका यूज टेक्स्ट बुक में दिया है source of nitrogen. Lactic acid is used as a source of nitrogen, लेकिन इस बात का रेफरेंस मुझे इंटरनेट पे कहीं पे भी नहीं मिला। देखो आपको एक बात बताऊं, लैक्टिक एसिड का जो स्ट्रक्चर है, केमिकल स्ट्रक्चर, उसमें नाइट्रोजन नहीं होता है। तो I don't know how lactic acid will be used as a source of nitrogen. इसका रेफरेंस किसी भी रिसर्च पेपर में, इंटरनेट पे कहीं पे भी नहीं है। अगर आपको पता है, if some teacher is watching या फिर कोई स्टूडेंट है जिसको ज्यादा आता है, आपको अगर पता है तो प्लीज कमेंट्स ओपन है, कमेंट्स में डाल दीजिएगा, मुझे भी पता चल जाएगा, सबको पता चल जाएगा।
ये एक बात का हमें कंफर्मेशन नहीं है, फिर भी टेक्स्ट बुक में दिया है। एंड सेकेंड यूज है production of vitamins. Lactic acid को कुछ विटामिन्स बनाने के लिए यूज किया जाता है, इसका रेफरेंस मिला, तो दिस इज ट्रू। ठीक है, तो दो यूज दिए हुए हैं, source of nitrogen and production of vitamin. समझा ये वाला? अगला वाला देख लो, लास्ट वाला। सोर्स हमारा सेम रहेगा, molasses and corn steep liquor. Microbe यहां पे यूज करेंगे एस्परगिलस आइटाकोनियस, ये भी एक टाइप का फंगस है, एस्परगिलस के ही ग्रुप में आता है, एस्परगिलस आइटाकोनियस। क्या बना के देगा? आइटाकोनिक एसिड। अब ये आइटाकोनिक एसिड पॉलीमर्स बना सकता है। ये पॉलीमर्स आपको नहीं पता होगा बिकॉज वो कार्बन कंपाउंड्स का एक टॉपिक है जो रिड्यूस हो चुका है, तो शायद आपको नहीं समझेगा, फिर भी एक सिंपल सिंपल भाषा में आपको बताता हूं। Itaconic acid will be used as a raw material, as a starting material for the production of paper. Paper को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए, थिकनेस देने के लिए, स्ट्रेंथ देने के लिए यूज किया जा सकता है। दूसरा, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में कपड़े बनाने के लिए यूज किया जा सकता है, सिंथेटिक कपड़े, आर्टिफिशियल कपड़े, ठीक है। फिर प्लास्टिक बनाने के लिए यूज किया जा सकता है। एंड गम प्रोडक्शन, एडेसिव, शेम्बुड़ के जैसा गम होता है ना, उसको बनाने के लिए यूज किया जा सकता है आइटाकोनिक एसिड। तो ये हुए हमारे पांच एसिड एंड उन पांच एसिड का रोल्स, यूजेस। काफी सा अजीब सा टेबल है, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, थोड़ा आप दो तीन बार उसको रीड करते हो, प्रैक्टिस करते हो, लिखते हो तो याद रहेगा, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है। ठीक है बच्चों, चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। Ice cream, pudding, chocolates, milk shake and instant soup, इन सारी चीजों में एक चीज कॉमन है कि ये गाढ़ी होती है, थिक होती है, राइट। आपको एक सिंपल एग्जांपल देता हूं। आपने अगर घर पे नॉर सूप बनाया, ब्रांड प्रमोशन नहीं है, नॉर वालों ने मुझे पैसा नहीं दिया है, सिर्फ एग्जांपल है। अगर आप नॉर सूप बनाते हो तो आप उस पाउडर को, जो भी उसका मिक्स आता है, उसको आप पानी में डालोगे, उसको आप मिक्स करोगे, उसको आप गर्म करोगे, आफ्टर सम टाइम वो थिक हो जाता है, गाढ़ा हो जाता है। तो इन सारे फूड प्रोडक्ट्स में एक केमिकल यूज किया जाता है, वो केमिकल फूड को गाढ़ा बनाता है, थिकनेस देता है, ठीक है। उस केमिकल का नाम है xanthan gum. Xanthan gum क्या करेगा? फूड को थिकनेस देगा, फूड को गाढ़ा बनाएगा। सिंपल है, स्टोरी बहुत सिंपल है। तो ये xanthan gum किस तरह बनाया जाता है, देखिए ऑब्वियसली हमें चाहिए एक रॉ मटेरियल, एक source of nutrient, starch and molasses. Sugar molasses, beet molasses, कोई भी चलेगा। स्टार्च एंड मोलासेस का किया जाएगा फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन हमने पढ़ा है, chemical breakdown of a substance by a micro organism, बराबर है। तो इन दोनों का फर्मेंटेशन किया जाएगा एक टैंक में, एंड यहां पे हम bacteria यूज करेंगे ज़ैंथोमोनास स्पीशीज। देखो बात ऐसी है ना कि ज़ैंथोमोनास जो bacteria है उसके बहुत सारे स्पीशीज होते हैं, अलग-अलग प्रजातियां हैं जिनको यूज करके xanthan gum बनाया जा सकता है। तो इसलिए नाम क्या दिया है, ज़ैंथोमोनास स्पीशीज। उसका कोई भी स्पीशीज हम यूज कर सकते हैं। एक बात हो गई। तो अभी स्टार्च एंड मोलासिस का फर्मेंटेशन कौन कर रहा है, ज़ैंथोमोनास, एंड हमें क्या मिल रहा है, xanthan gum. प्रोसेस प्रोडक्शन काफी ज्यादा सिंपल है। अच्छा, ये xanthan gum ठंडे पानी में भी डिसॉल्व होता है, गर्म पानी में भी डिसॉल्व होता है, एंड फूड को क्या देता है, थिकनेस देता है, गाढ़ापन देता है, एकदम सिंपल। अब यूजेस ऑफ xanthan gum, इसके ऊपर आपको तीन मार्क का, तीन मार्क का क्वेश्चन आ सकता है, एग्जाम में आया भी है बोर्ड एग्जाम के अंदर, तो बहुत अच्छे से पढ़ के जाना। यूजेस ऑफ xanthan gum, सबसे पहला पिगमेंट्स। घर पे हम पेंट मारते हैं ना, उन पेंट में पेंट को थिकनेस देने के लिए, गाढ़ा बनाने के लिए यूज किया जाएगा। दूसरी बात, वीडीसाइड्स। आपको पता है क्रॉप्स होते हैं फार्म में, क्रॉप्स के आजू बाजू छोटा छोटा अनवांटेड प्लांट ग्रो होता है जिनको बोलते हैं वीड्स। उन वीड को मारने के लिए उनके ऊपर वीडीसाइड्स स्प्रे किया जाता है। सिंपल बात, कीड़े मारने के लिए इंसेक्टिसाइड स्प्रे करते हैं, वैसे ही वीड को मारने के लिए वीडीसाइड स्प्रे करते हैं। तो उस वीडीसाइड में भी थिकनेस देने के लिए xanthan gum यूज किया जाता है। फिर टूथपेस्ट जो हम घर पे दांत घासने के लिए यूज करते हैं, उस टूथपेस्ट को भी थिक बनाने के लिए xanthan gum यूज किया जाएगा। फिर फर्टिलाइजर में भी बाइंडिंग करने के लिए, थिकनेस देने के लिए यूज किया जाएगा। हाई क्वालिटी पेपर, एकदम कड़क पेपर होता है, एंड हैंडमेड पेपर होते हैं बहुत सारे, उनको भी थिकनेस देने के लिए या फिर उनको, उनको बाइंड करने के लिए बनाते वक्त xanthan gum यूज किया जाएगा। एंड एक लास्ट, टेक्सटाइल पिगमेंट, कपड़े का जो कलर होता है, है ना, कपड़ों को डाई करने के लिए जो कलर यूज किया जाता है उसमें भी xanthan gum ऐड किया जाएगा। तो ये छह यूज तीन मार्क के लिए पूछे जाते हैं, बहुत अच्छे से पढ़ के जाना। Pigment, weedicide, toothpaste, fertiliser, high quality paper and textile pigment. जरा भी डिफिकल्ट नहीं है, इजी है। चलिए आगे जाते हैं। दूसरा टेबल जो और भी ज्यादा गंदा है वो भी देख लेते हैं, काफी बड़ा सा नाम है, substances obtained by microbial processing and their roles.
मुद्दा समझ लो पहले टेबल का क्या है। माइक्रोबियल प्रोसेसिंग से, फर्मेंटेशन से हम कुछ सब्सटेंस प्रोड्यूस करेंगे। फर्मेंटेशन से हम कुछ सब्सटेंस प्रोड्यूस करेंगे एंड उस सब्सटेंस को इंडस्ट्री में कहीं ना कहीं यूज किया जाएगा, उसका कुछ ना कुछ रोल है, ठीक है, समझ जाएगा, डोंट वरी। चलो, तो हमारे पास दो कॉलम है, substances obtained by microbial processing and उनका रोल्स। पहला वाला citric acid, malic acid and lactic acid. नाम थोड़े बहुत ज्यादा हैं, थोड़े डिफिकल्ट भी हैं, तो उनको याद रखने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है। लिख कर याद करना, रिपीट करके याद करना, लेकिन याद करना एग्जाम में आ सकता है, ऑब्जेक्टिव्स में आ सकता है, ठीक है। Citric acid, malic acid, lactic acid, ये तीनों एसिड हैं, मतलब ये खट्टे हैं। तो इनको अगर हम फूड में ऐड करें तो फूड भी खट्टा हो जाएगा, फूड एसिडिक हो जाएगा। तो इनका काम क्या है? टू इंपार्ट एसिडिटी, फूड को एसिडिक बनाने के लिए यूज किया जाएगा, ठीक है। दूसरा वाला glutamic acid, lysine, tryptophan. Pronunciation पे बहुत ध्यान दीजिएगा, ग्लूटामिक एसिड, लाइजीन, ट्रिप्टोफैन। अब ये तीनों अमीनो एसिड हैं। क्या है? Amino acid. एंड आपको पता है कि अमीनो एसिड का अगर चेन बनता है तो प्रोटीन बन जाता है। Chain of amino acid is called as protein, right. तो इनका काम क्या है, ध्यान से सुनना। मान लो कि आपके बॉडी में एक प्रोटीन है, ये क्या है? प्रोटीन है। इस प्रोटीन को एक सेल पे चिपकना है। आई रिपीट, प्रोटीन को सेल के ऊपर चिपकना है। इस प्रोसेस को बोलते हैं प्रोटीन बाइंडिंग। जब एक प्रोटीन किसी सेल पे चिपकता है तो उसको बोलते हैं प्रोटीन बाइंडिंग। तो ये प्रोटीन बाइंडिंग में ये तीन अमीनो एसिड हेल्प करते हैं। प्रोटीन को सेल पे चिपकने के लिए ये तीन हेल्प करते हैं। तो इनका काम क्या है? To help in protein binding, ठीक है। व्हाट इज प्रोटीन बाइंडिंग? जब एक प्रोटीन किसी भी सेल पे चिपकता है या फिर किसी दूसरे स्ट्रक्चर पे चिपकता है तो उसको प्रोटीन बाइंडिंग बोलते हैं। थोड़ी सी अजीब कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, अगर मतलब नहीं भी समझाए तो डोंट वरी, एग्जाम में मीनिंग नहीं पूछेंगे, मैं तो सिर्फ एक्सप्लेन कर रहा हूं सो दैट आपको पता हो, ठीक है। तीसरी बात, नाइसिन एंड नेटामाइसिन, ये दोनों केमिकल हैं। इनका काम है माइक्रोबियल रेस्ट्रिक्टर। माइक्रोबियल रेस्ट्रिक्टर मतलब क्या? Microbes के ग्रोथ को स्टॉप करते हैं, bacteria को, फंगस को ग्रो होने नहीं देंगे। तो इनको मेडिकेशंस में भी यूज किया जाता है इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए, एंड नेटामाइसिन को फूड में भी ऐड किया जाता है as a preservative, so that उस फूड के अंदर कोई फंगस या कोई bacteria ग्रो ना हो, ठीक है।
माइक्रोबियल रिस्ट्रिक्टर। फिर बात करते हैं ascorbic acid, that is vitamin C. Vitamin C का साइंटिफिक नेम एस्कॉर्बिक एसिड है। And vitamin B twelve and vitamin B two, इनको भी फूड में ऐड किया जाएगा। इनके दो काम हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स एंड विटामिन। अब आपने एक प्रोसेस सुनी है ऑक्सीडेशन। अगर किसी फूड प्रोडक्ट का ऑक्सीडेशन होता है मतलब वो फूड प्रोडक्ट खराब हो रहा है। आई रिपीट, फूड का ऑक्सीडेशन अगर हुआ तो वो फूड क्या होगा, खराब हो जाएगा। तो इन तीन विटामिन को, vitamin C, vitamin B twelve, B two, इनको फूड के अंदर ऐड किया जाता है सो दैट फूड का ऑक्सीडेशन ना हो। ये लोग क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन को प्रिवेंट करते हैं। तो इनका रोल क्या है, एंटीऑक्सीडेंट, ऑक्सीडेशन को होने नहीं देते। And obviously they are used as vitamins in food products. दो काम समझ में आ गए, ठीक है। अगला वाला बीटा कैरोटीन, बहुत प्यार से पढ़ना, अच्छे अच्छे नाम है। Beta carotene, lycopenes, xanthines and lutein. Beta carotene, lycopenes, xanthine, lutein. नाम भले खतरनाक है, इनका काम बहुत ज्यादा सिंपल है। They are edible colours. Food colouring जो आती है, अलग अलग कलर आते हैं, ऑरेंज, येलो, ग्रीन, वो ये सारे केमिकल्स होते हैं फूड कलर्स, ठीक है। ये पांच आइटम समझा, मैंने बोला है टेबल बहुत ही गंदा है, अजीब सा है, बहुत सारे नाम हैं, याद रखने पड़ेंगे। अगली बात करते हैं सिक्स्थ, पॉलीसैकेराइड एंड ग्लाइकोलिपिड। देखो पॉलीसैकेराइड मतलब कार्बोहाइड्रेट्स, सिंपल भाषा में पॉलीसैकेराइड मतलब कार्बोहाइड्रेट, ग्लाइकोलिपिड्स मतलब फैट। अब इनको यूज किया जाता है एज इमल्सीफायर्स। इसके पीछे की कहानी आपको मैं बताने की कोशिश करूंगा, समझने की कोशिश आप करना। अगर पानी में ऑयल डालते हैं तो ऑयल फ्लोट होता है, ठीक है ना, उसको मिक्स भी कर लो लेकिन वापस ऑयल ऊपर आ जाएगा, पानी नीचे रहेगा, ठीक है, ये आपको पता है। लेकिन अगर उस ऑयल एंड वाटर में एक केमिकल ऐड किया जाए, एक इमल्सीफायर ऐड किया जाए, तो ऑयल एंड वाटर का मिक्सचर बन जाएगा। ऑयल एंड वाटर पूरी तरह मिक्स हो जाएंगे। उस मिक्सचर को बोलते हैं इमल्शन, ठीक है। I repeat, oil and water के मिक्सचर को क्या बोलते हैं, इमल्शन बोलते हैं, ठीक है। तो इनको पॉलीसैकेराइड एंड ग्लाइकोलिपिड, इनको फूड प्रोडक्ट में ऐड किया जाएगा एज इमल्सीफायर्स, सो दैट उस फूड के अंदर अगर कोई फैट है, कुछ ऑयल है, तो वो सेपरेट ना हो जाए, एक मिक्सचर बना रहे, इमल्शन बना रहे। समझ रहे हो? कोशिश पूरी कर रहा हूं, ठीक है। चलो सेवेंथ वन बहुत ही सिंपल है, वैनिलिन। वैनिला फ्लेवर आपने सुना होगा ना, वैनिला एसेंस आता है, ethyl butyrate, fruit flavour, peppermint flavour, essence of various fruit and flower. तो ये सब क्या है भाई, ये क्या है, एसेंस है, फूड एसेंस जो हमें आते हैं मार्केट में मिलते हैं, ये भी माइक्रोबियल फर्मेंटेशन से, माइक्रोबियल प्रोसेस से बनाए जाते हैं।
ठीक है। एथ वाला, लास्ट वाला, xylitol and aspartame. Xylitol, aspartame, ये दोनों केमिकल्स यूज किए जाते हैं एज आर्टिफिशियल स्वीटनर। आपने ये सुना है ना, शुगर फ्री वगैरह आता है, जीरो कैलोरी शुगर वगैरह आता है, उन चीजों के अंदर वो आर्टिफिशियल जो स्वीटनर है जीरो कैलोरी वाला, उसके अंदर ये दोनों केमिकल यूज किए जाते हैं। तो ये हो गए हमारे सारे substances obtained by microbial process and उनके रोल्स। I hope concept तो समझ में आया। देखो कंसेप्ट तो ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, दिक्कत तो आपको सिर्फ याद रखने में आएगी, and with practice I hope you can remember. I know और भी सब्जेक्ट्स होते हैं पढ़ने के लिए, सिर्फ साइंस नहीं है, लेकिन थोड़ी कोशिश करी जाए, अगर थोड़ी मेहनत करी जाए तो याद रह जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। Antibiotics, antibiotics हमने नाइन्थ स्टैंडर्ड में बहुत अच्छे से पढ़ रखे हैं, फिर भी यहां पे थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं। मान लो कि मुझे कोई बैक्टीरियल इंफेक्शन हुआ है, क्या हुआ है? बैक्टीरियल इंफेक्शन। तो उस bacteria को मारने के लिए, इंफेक्शन को खत्म करने के लिए डॉक्टर मुझे क्या देगा? Antibiotics देगा। तो एंटीबायोटिक क्या है? मेडिकेशन है जो बैक्टीरियल इंफेक्शन को खत्म करता है। लेकिन एक बात याद रखना, antibiotics सिर्फ bacteria पे एक्ट करेगा, वायरस के लिए काम नहीं करता है। ठीक है बच्चों, तो ह्यूमंस का, एनिमल्स का भी बहुत सारा बीमारी एंटीबायोटिक से ट्रीट किया जाता है। ठीक है, so many diseases of humans as well as animals have been controlled, have been treated due to antibiotics, ये हमें पता है। अब ये antibiotics बनाता कौन है, हमें कहां से मिलता है, कौन बनाता है? Bacteria and fungi, fungi. Antibiotics are obtained from bacteria and fungi. Bacteria and fungus हमें एंटीबायोटिक बना कर देते हैं। मतलब एक bacteria, एक bacteria एंटीबायोटिक बनाता है एंड वो एंटीबायोटिक दूसरे bacteria को मारता है। समझे? ईंट का जवाब ईंट से, पत्थर का जवाब पत्थर से, bacteria का जवाब bacteria से। एक bacteria एंटीबायोटिक बना के देगा, वो एंटीबायोटिक दूसरे bacteria को मारेगा। कहानी समझ रहे हो? तो हमारे मार्केट में बहुत सारे antibiotics अवेलेबल हैं, नाम हमें दिए हुए हैं, फटाफट पढ़ लो। पेनिसिलिन, सेफेलोस्पोरिन, प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देना, मोनोबैक्टम, बेसिट्रेसिन, एरिथ्रोमाइसिन, पढ़ते जाओ, बस पढ़ते जाओ, लिखते भी जाओ, gentamicin, neomycin, streptomycin, tetracycline, vancomycin, rifamycin. तो ये सारे एंटीबायोटिक अवेलेबल हैं। इसके अलावा भी और बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल हैं। And rifamycin is effective against tuberculosis. Tuberculosis के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। तो यहां होती है हमारी आज की कहानी समाप्त। पूरी कोशिश की गई है पढ़ाने की, पूरा जोश पूरा दम लगा दिया गया है। शेयर करना वीडियो को, लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को। जय माता दी, लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना। And as usual thank you very much.